गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिबरेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें। आज मैं बात करूंगा कि जो खाना खाते हैं हम, खाना खाने के बाद जो पेट के ऊपर के हिस्से में डिस्कंफर्ट होता है, कभी आपने मार्क किया होगा कि आपने खाना खाया तो पेट तना तना महसूस हो रहा है, आपने खाना खाया तो पेट में आपको जलन महसूस हो रही है, खाना खाया तो ऐसा लग रहा है कि खाना यहीं रखा हुआ है। तो खाना खाने के बाद जो डिस्कंफर्ट होता है, इसके बारे में आज साइंटिफिकली बात करूंगा मैं। Now number one is the indigestion. जो इंडाइजेशन हम कहते हैं तो वास्तव में ये पेन हो सकता है, ये बर्निंग का सेंसेशन हो, तक, हो सकता है और साइंटिफिकली इसे कहते हैं डिस्पेप्सिया। तो इंडाइजेशन पेन हो सकता है, बर्निंग का सेंसेशन हो सकता है, इसे डिस्पेप्सिया टर्म किया जाएगा और कॉमनली आप इसे इंडाइजेशन के नाम से जानते हैं। लेकिन आप कितना ज्यादा ये होता है इससे अंदाजा लगाइए कि दुनिया की 25% जो पॉपुलेशन है वो इससे सफर करती है, 25% पॉपुलेशन ईच ईयर। अगर हम एक क्रॉस सेक्शनल स्टडीज करें कि क्या आपको कभी साल भर के अंदर इस तरह की प्रॉब्लम हुई, तो 25% पॉपुलेशन यस में जवाब देगी कि हां, मुझे पेट में भारीपन, अफरा, तनाव, जलन, खाना खाने के बाद इस तरह का डिस्कंफर्ट आया। It is such a common problem. Now जो भारीपन इस तरह का आता है वो ऐसा भी हो सकता है कि आपने खाना खाना शुरू किया, अभी एक रोटी खाई और पेट में हेवीनेस आई और आप पूरा खाना ही कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं, तो जो अर्ली मील है उसी में ही आपको हेवीनेस इतनी हो जाती है। या आपने खाना तो पूरा खाया लेकिन उसके बाद आपका पेट एकदम फूला फूला महसूस होने लगा, या आपने खाना पूरा खाया उसके बाद पेट भी फूल रहा है, हल्का सा वॉमिटिंग का सेंसेशन या नौशिया भी आ रहा है, ये तीनों चीजें इंडाइजेशन की श्रेणी में, श्रेणी में आती हैं। नाउ क्वेश्चन यह है कि इतना इंडाइजेशन आता कहां से है और क्यों होता है, कि आपकी वो क्या हैबिट्स हो सकती हैं जो इस तरह की प्रॉब्लम करती हैं। यह बात सही है कि अगर आप कॉफी बहुत ज्यादा मात्रा में पीते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम होगी। अगर आप अल्कोहल रेगुलरली लेते हैं, ज्यादा लेते हैं, तो इस तरह की प्रॉब्लम होगी। अगर आपको आदत है बहुत ज्यादा खाना खाने की एंड बहुत स्पीड से खाना खाने की, तो ये पेट में इस तरह की हेवीनेस की प्रॉब्लम होगी। और अगर आपको आदत है कि आप बहुत फैटी मील लेते हैं, बहुत मिर्च मसाले वाली चीजें खाते हैं, आप बहुत खट्टी या एसिडिक चीजें लेते हैं, तो भी इस तरह की प्रॉब्लम होगी। नाउ अगर आपको एंजाइटी है, स्ट्रेस है और उसके दौरान आप खाना भी खाते हैं, तो this is a very common problem. इसीलिए सलाह दी जाती है कि अगर आप बहुत स्ट्रेस्ड हैं तो आपको खाना नहीं खाना चाहिए उस समय। एंड नंबर पांच पर आती है smoking, that means nicotine in any form, चाहे आप बीड़ी पिएं, सिगरेट पिएं, पान मसाला खाएं, तंबाकू खाएं, गुटखा खाएं, एनीथिंग, निकोटीन आपकी बॉडी में जाएगा तो इस तरह की जो प्रॉब्लम है ये आपको होगी।
नो, जब भी हम इंडाइजेशन की बात करते हैं तो इट इज नॉट नेसेसरी कि जो इंडाइजेशन है उसके पीछे हमेशा कोई ना कोई अंडरलाइंग बीमारी हो ही हो। लेकिन यह बात सही है कि अगर हम 100 लोगों को लाइन से खड़ा करें जिन्हें इस तरह का इंडाइजेशन है, तो 20 से 30% लोग ऐसे होते हैं जिन्हें अंडरलाइंग कुछ ना कुछ डिजीज होती है, लेकिन उन्हें मालूम भी नहीं होता है कि उन्हें इस तरह की कोई प्रॉब्लम है। तो साइंस ये मानती है कि अगर आपके ये जो सिम्टम्स हैं ये परसिस्टेंट हैं, आपको रोज परेशान कर रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर से बात करने की जरूरत है कि इस सिम्टम के पीछे कहीं अंडरलाइंग कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जो आप नजरअंदाज कर रहे हैं वो जो ट्रीटमेंट मांगती है। नो, अगर हम ध्यान से देखें इंडाइजेशन को, अगर ये लगातार चलता चला जाता है, इन आप सब जांचें कराते हैं, इस जांचें आपकी सब नॉर्मल आती हैं, तो खाना खाने के बाद पेट भी फूल रहा है, खाना खाने के बाद पेट तन भी जा रहा है, खाना खाने के बाद पेट में दर्द भी आ रहा है, कभी कभार हल्की सी जलन आ रही है और जांचें सब नॉर्मल आ रही हैं आपकी। अगर ऐसी स्थिति है तो इसे कहते हैं फंक्शनल डिस्पेप्सिया। इसका मतलब यह है कि आपके अंदर के जो स्ट्रक्चर्स हैं उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनमें कोई बीमारी नहीं है, लेकिन आपके जो खाने की थैली और जो इंटेस्टीन है उसकी जो फंक्शनिंग है वो एकदम से नॉर्मल नहीं है, इसलिए आपके पेट में भारीपन आ रहा है, तनाव आ रहा है, बदहजमी हो रही है या इंडाइजेशन हो रहा है, ये और इस तरह के जो सिम्टम्स हैं वो कभी-कभी ऑनगोइंग हो सकते हैं। ये इस तरह के सिम्टम्स जिसमें कि सभी इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल होते हैं, साइंस ये मान के चलती है कि ये वास्तव में फंक्शनल गैस्ट्रिक डिसऑर्डर की श्रेणी में आते हैं। इसका मतलब यह है कि आपके खाने की जो थैली है जिसमें खाना इकट्ठा होता है, इसके काम करने की जो प्रक्रिया है वो अप टू द मार्क नहीं है। जी इस तरह की जो प्रॉब्लम है जिसमें खाने की थैली की काम करने की प्रक्रिया अप टू द मार्क नहीं है, ये दो तरह से मैनिफेस्ट कर सकती है। Number one is the known as epigastric pain syndrome, जिसमें यहां पर खाना खाने के बाद पेट में दर्द होता है या जलन का सेंसेशन आता है। तो जो मेन मेन प्रॉब्लम होगी वो होगी यहां पर दर्द खाना खाने के बाद या यहां पर बर्निंग का सेंसेशन। इसे कहते हैं एपिगैस्ट्रिक पेन सिंड्रोम। आप जांच कुछ भी कराएंगे नॉर्मल आएगी, आप endoscopy कराएं नॉर्मल आएगा, आप अल्ट्रासाउंड कराएं नॉर्मल आएगा। ये फंक्शनल गैस्ट्रिक डिसऑर्डर की श्रेणी में आता है। तो number one is the epigastric pain syndrome. The second one is the post prandial distress syndrome, जिसमें खाना खाने के बाद एक ही फीलिंग आएगी कि पेट मेरा गुब्बारे जैसा फूल गया, खाना खाने के बाद एकदम पेट तन गया, आपने खाना इतना खाया लेकिन लग रहा है पांच किलो का वजन आ गया। तो अगर हम फंक्शनल गैस्ट्रिक डिसऑर्डर्स को देखें तो ये दो ही श्रेणी में आएंगे, epigastric pain syndrome and post prandial distress syndrome, जो आपको परेशान करते हैं, जिसमें सभी जांचें आपकी नॉर्मल आती हैं। नाउ अगर हम इंडाइजेशन को ध्यान से देखें कि आपको करेक्ट करने के लिए क्या करने की जरूरत है, सबसे पहले ट्रिगर को पहचानिए। कोई चीज आपको खाने में ऐसी लगती है, आपको अपनी कोई हैबिट ऐसी लगती है जिसके चलते पेट में भारीपन आ रहा है, उस ट्रिगर को अलग करिए, इंडाइजेशन अलग हो जाएगा। नंबर दो, अगर आपकी कुछ आदतें हैं जैसा मैंने कहा उनको चेंज करिए। अगर आपको आदत है बहुत तेज रफ्तार खाने की, या आपको एक साथ ज्यादा खाने की, उस आदत को चेंज करिए। स्मॉल फ्रीक्वेंट मील लीजिए और धीरे-धीरे खाइए, चबा चबा के खाइए। अगर आपको लगता है कि आप बहुत ज्यादा फैटी मील लेते हैं, स्पाइसी मील लेते हैं, ऑयली फूड खाते हैं, उसे अलग करिए एंड आप अपना जो फूड है उसको सिंप्लीफाई करिए, आपकी प्रॉब्लम सेटल हो जाएगी। एंड अगर आपको आदत है बहुत ज्यादा कॉफी एंड अल्कोहल लेने की, तो डेफिनेटली ये डिटरेंट हैं और इनको अलग करने की जरूरत है, अदरवाइज आपकी जो पेट की जो प्रॉब्लम है वो सेटल नहीं होगी। नाउ इंडाइजेशन के बाद नंबर दो पर आते हैं food intolerances and food allergies. मैं चाहूंगा कि इनको आप बिल्कुल ध्यान से देखें, क्योंकि फूड इंटॉलरेंस बिल्कुल अलग है एंड food allergy बिल्कुल अलग है। लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं food intolerance and food allergy में, इन दोनों को एक ही मानते हैं, इसलिए कि दोनों के सिम्टम्स लगभग एक जैसे हैं, इन द सेंस कि चाहे फूड इंटॉलरेंस हो चाहे food allergy हो, प्रॉब्लम यही आएगी। खाने के बाद पेट में दर्द आएगा, मरोड़े उठेंगे, ऐंठन आएगी। खाना खाने के बाद डायरिया हो सकता है, लूज मोशन हो सकते हैं। खाना खाने के बाद वॉमिटिंग हो सकती है और नौशिया परसिस्ट कर सकता है। और इस तरह के सिमिलर सिम्टम्स जो है वो दोनों कंडीशन में आते हैं। नाउ फूड इंटॉलरेंस को ध्यान से देखिए। फूड इंटॉलरेंस सिर्फ इस चीज का इंडिकेशन देता है कि आपकी जो बॉडी है या आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें वास्तव में वो कैपेसिटी नहीं है या कैपेबिलिटी नहीं है कि जो चीज आपने खाई है उसको प्रॉपरली डाइजेस्ट कर सके। जैसे मान लीजिए आप दूध पीते हैं, दूध को पचाने के लैक्टेज एंजाइम चाहिए, आपके जो इंटेस्टीन है उसमें लैक्टेज एंजाइम नहीं है या उसके डेफिसिट है तो आपको लैक्टोज इंटॉलरेंस हो जाएगा। ये जो लैक्टोज इंटॉलरेंस हो जाएगा तो आप दूध पिएंगे, लैक्टेज एंजाइम नहीं है तो गुड़गुड़ की आवाज होगी, लूज मोशन हो जाएंगे। ऐसे ही अगर आपके जो आई मीन इंटेस्टीन है उसमें गेहूं को पचाने की क्षमता नहीं है, जैसे सीलिएक डिजीज में हो जाता है, आप इसको खाएंगे तो पेट में गुड़गुड़ होगी, ऐंठन मरोड़ा होगा, लूज मोशन हो जाएंगे। ये वास्तव में फूड इंटॉलरेंस है, ये food allergy नहीं है। इस सच्चाई को आपको समझने की जरूरत है। नाउ food allergy जो है उसको आप ध्यान से देखिए, ये बिल्कुल फूड इंटॉलरेंस से अलग है। एक्चुअली आप जब भी खाना खाते हैं उसमें कोई ऐसी चीज होती है कि आपकी जो इंडाइजेस्ट, आपकी जो बॉडी है उस फूड आइटम से रिएक्ट करती है, आपकी जो बॉडी है उस फूड आइटम से रिएक्ट करती है, इसलिए प्रॉब्लम होती है। जब भी वो फूड आइटम खाते हैं जिसके चलते आपको एलर्जी है, तो आपकी बॉडी के अंदर एक एबनॉर्मल इम्यून रिस्पॉन्स या इम्यून रिएक्शन डेवलप हो जाता है। एंड ये इम्यून रिएक्शन कभी-कभार बहुत सीवियर हो सकता है, यस एट टाइम्स ये लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। जैसे बहुत लोगों को अंडे से एलर्जी होती है, आपने अंडा खाया एंड आपके पेट में दर्द चालू हुआ, फिर वो अनबियरेबल पेन हुआ, चाहे वॉमिटिंग हो जाए, लूज मोशन हो जाए, बट ये अनबियरेबल होगा क्योंकि आपको एग से एलर्जी है। ऐसे ही अगर आपको सी फूड से एलर्जी है तो आपको पेट में बहुत डिस्कंफर्ट होगा, आपको लूज मोशन हो जाएंगे, आपको वॉमिटिंग हो जाएगी। मान लीजिए आपको मूंगफली या पीनट से एलर्जी है तो भी इस तरह के सिम्टम आएंगे। तो अगर हम ध्यान से देखें, फूड इंटॉलरेंस बिल्कुल अलग है एंड food allergy बिल्कुल अलग है। इंटॉलरेंस इसलिए है क्योंकि आपके जो, अ, डाइजेस्टिव सिस्टम में उस पर्टिकुलर आइटम को डाइजेस्ट करने के लिए रिक्विजिट एंजाइम्स नहीं है, इसलिए इंटॉलरेंस है, इसलिए उस फूड आइटम्स को आप नहीं पचा पा रहे हैं। और food allergy इसलिए है कि आपने जो खाया उसके अगेंस्ट में आपकी बॉडी रिएक्ट करती है, इम्यून रिस्पॉन्स देती है, एंड वो कभी-कभी लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है, जैसे अंडे से एलर्जी है, सी फूड से एलर्जी है, पीनट से एलर्जी है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि ऊपर की तरफ जो प्रॉब्लम है, ये चाहे वो भारीपन हो, चाहे वो तनाव हो, चाहे वो दर्द हो, वो दोनों कारणों से आ सकता है। इंडाइजेशन या डिस्पेप्सिया के चलते आ सकता है, food intolerance and food allergy के चलते आ सकता है। अगर हम डिस्पेप्सिया को ध्यान से देखें तो ये दो श्रेणी में आएगा। नंबर वन, जिसमें कुछ आइडेंटिफाइड रीजन होंगे कि इसके चलते ये प्रॉब्लम हो रही है। सेकंड वन इज जिसमें कोई भी रीजन नहीं होगा, सभी इन्वेस्टिगेशन नॉर्मल आएंगे, इसे वास्तव में कहते हैं फंक्शनल डिस्पेप्सिया। जो फंक्शनल डिस्पेप्सिया है वो दो श्रेणी में आएगा। One is the epigastric pain syndrome and second one is the post prandial distress syndrome. तो अगर इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं जो बार-बार आपको परेशान कर रही हैं, तो आपको अपनी लाइफस्टाइल, आपको अपनी हैबिट्स, उनको देखने की जरूरत है। फूड आइटम्स को आइडेंटिफाई करने की जरूरत है, एलिमिनेशन डाइट को जज करने की जरूरत है। फिर भी अगर प्रॉब्लम सेटल नहीं होती है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करने की जरूरत है। तो खाना खाने के बाद जो पेट में तनाव, खाना खाने के बाद जो पेट में दर्द, खाना खाने के बाद पेट में इंडाइजेशन, ये जो इस तरह के सिम्टम्स आते हैं उनके रीजंस को समझने में ये वीडियो अगर हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.